नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। बड़ी खबर महागठबंधन के भीतर से सामने आ रही है, जहां लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष सह जमुई सांसद chirag paswan को महागठबंधन में आने का ऑफर मिला है और ये ऑफर जदयू के तरफ से दिया गया है, जहां जदयू के महासचिव केसी त्यागी ने बड़ा बयान देते हुए कहा है कि chirag paswan को महागठबंधन में आने का खुला ऑफर है, हम उन्हें आमंत्रित करते हैं अगर वो महागठबंधन में शामिल होना चाहे तो। तो ये बड़ी अपडेट है bihar की सियासत से, जहां chirag paswan जो हमेशा महागठबंधन की सरकार को लेकर मुखर रहे हैं, खासकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर उनकी बयानबाजी की चर्चा हर ओर होती है, उनकी कार्यनीतियों पर, कार्यशैलियों पर हमेशा से chirag paswan ने कई बड़े सवाल खड़े किए हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को हमेशा सवालों के घेरे में खड़ा करते हुए chirag paswan नजर आते हैं। तो वहीं अब उन्हें जदयू की तरफ से महागठबंधन में शामिल होने का ऑफर दिया गया है, जो कि एक बड़ी बात है, जहां जदयू ने कहा है कि इफ्तार पार्टी में आना chirag paswan का एक बेहद सुखद पल रहा, जहां उनकी मुलाकात महागठबंधन के विभिन्न नेताओं से हुई। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से भी उन्होंने बेहद अच्छे तरीके से मुलाकात की, पैर छूकर आशीर्वाद लिया और इससे सुखद और कुछ भी नहीं हो सकता। और अब अगर वो चाहे तो महागठबंधन में शामिल हो सकते हैं। हमारे लिए उनके, हमारी तरफ से उनके लिए जो दरवाजे हैं महागठबंधन के वो खुले हुए हैं। आपको बताते चले कि महागठबंधन वर्सेस chirag paswan की लड़ाई पुरानी है और इतना ही नहीं, खासकर नीतीश वर्सेस चिराग की जो लड़ाई है वो काफी दिनों से चलती आ रही है। साल 2020 के अगर विधानसभा चुनाव को देख लिया जाए तो chirag paswan ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जदयू को महज 40 से 43 सीटों के बीच में लाकर खड़ा कर दिया था और साल 2020 से लेकर आज तक वो नीतीश कुमार को लेकर काफी मुखर रहे हैं। उनके कामों को लेकर, उनकी योजनाओं को लेकर, उनके बयानों को लेकर वो काफी मुखर रहे हैं और हमेशा ऐसा लगता रहा है कि उनका ज्यादा जो झुकाव है वो भाजपा की तरफ रहा है, लेकिन वो एनडीए में भी शामिल नहीं है। भले ही वो एनडीए के नेताओं से मुलाकात करते हों या फिर चुनावी रैलियों में शिरकत करते हों, लेकिन उनकी पार्टी एकला चलो के रे के राह पर bihar में सियासत कर रही है और अब महागठबंधन ने उन्हें खुल्लम खुल्ला ऑफर दिया है। देखने वाली बात तो यह है कि जदयू के इस ऑफर पर chirag paswan की क्या प्रतिक्रिया होती है, क्या वो महागठबंधन में शामिल होंगे या फिर उन, उनका रुख बीजेपी के तरफ से होगा या फिर वो एकला चलो रे की नीति पर bihar में सियासत करेंगे। मौका साल 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव का है, जहां वक्त नजदीक आता जा रहा है और अब महज एक साल से कम का भी वक्त बाकी रह गया है और रणनीति, राजनीति और कूटनीति तीनों ही सियासी गलियारे में देखने को मिल रही है। चिराग पासवान को लेकर ये खुल्लम खुल्ला ऑफर Mahagathbandhan की तरफ से आना एक बड़ा संकेत है कि आने वाले दिनों में bihar की सियासत का रुख पलट सकता है, bihar की राजनीतिक गलियारे में एक बड़ा हड़कंप मच सकता है और इससे बीजेपी को भी एक बड़ा जो है वो संकेत मिल सकता है। आखिरकार बीजेपी के लिए कितना नुकसानदेह है और कितना प्रभावशाली है ये तो आने वाले दिनों में देखा जाएगा। लेकिन चिराग पासवान की क्या प्रतिक्रिया होती है वो देखने वाली बात ये होगी। जदयू की तरफ से चिराग पासवान को ऑफर मिल चुका है, अब देखना यह है कि चिराग पासवान इस ऑफर को लेकर क्या कुछ कहते हैं। फिलहाल के लिए इस बड़ी अपडेट में इतना ही है। कई खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।